नमस्कार दोस्त आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल टेक फॉर्मेशन गिवर में दोस्त आज की इस वीडियो में मैं शेयर करने जा रहा हूँ एक बजट फोन जो 15,000 रुपे के अंदर काफी तगड़े फीचेस के साथ आता है दोस्त इस वीडियो में आपको सारे जानकारी मिलने वाला है तो वीडियो को आखिर तक देखना हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना क्योंकि मैं इसी तरहा का इंफॉमेटिवे वीडियो रोज लाता रहता हूँ सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद चलिए वीडियो को सुरू करते हैं Poco X5 फोन में 6.67 इंच का FHD AMOLED डिस्प्ले दिया गया है इसमें वीडियो देखने का एक्स्पीरियंस अच्छा रहा है फोन में 120 हट्स तक का रिफ्रेश रेट दिया गया है फोन में सबसे अच्छी बात यह है कि जिस कीमत में इसे लॉंच किया गया है उस कीमत में 120 हट्स फोन बहुत फोन्स में नहीं दिया जाता है लेकिन इसमें दिया गया है धूप में फोन को ले जाने पर फोन की ब्राइटनेस को फुल करना होगा जिससे आपको फोन की स्क्रीन पर कंटेंट एकडम ख्लियर दिखाए दे पोको एक्स फाइब पर्फोमेंस की बात करें तो फोन में स्नेफड्रेगन 695 प्रोसेसर दिया गया है जिसके साथ 8GB तक की RAM और 256GB तक की स्टोरेज दी गई है पोको एक्स फाइब फोन में ट्रिपल रियर कैम्रा सेंसर दिया गया है इसका पहला sensor 48MP का है, दूसरा 8MP का है और तीसरा 2MP का है फोन में 13MP का front sensor दिया गया है दिन की रोशनी में फोन से अच्छे shots लिये जा सकते हैं front camera की बात करें तो इससे दिन की रोशनी में अच्छे capture लिये जा सकते हैं लेकिन कम रोशनी का experience अच्छा नहीं रहा है वीडियोग्राफी की बात करें तो इस फोन से आप 720p at 60 hours या 1080p at 30 hours पर वीडियोग्राफी कर सकते हैं फोन में 5000 mAh की बेटरी दी गई है जो 33W fast charger को support करती है 0 से 50 फीसद तक charge होने में फोन को 30 मिनट का करीब करीब समय लगता है वहीं full charge होने में एक धंटे तक का समय लगता है दोस्त वीडियो में बस इतना अगर आप इसी प्रकार के नए नए फोन के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो चैनल को अभी subscribe कर दिजिए आगे आपको और भी बहतरीन informative वीडियो रोजाना देखने को मिलेगी Thanks for watching. Love you